2015 से आपके लिए SAQ भी हम करेंगे ताकि आपको परेशान होने का दरकार नहीं है। SAQ short answer type questions आते हैं और कितने आते हैं अभी पहले 1 into 8 वाला बात कर रहे हैं। देखो समझो, what is partnership deed. पहला क्वेश्चन क्या है? What is partnership deed. मैं क्वेश्चन नहीं लिख रहा हूं क्योंकि देखेंगे अगर हम क्वेश्चंस लिखेंगे तो वक्त लगेगा और हम लोग मंजिल तक नहीं पहुंच पाएंगे। तो what is partnership deed, आपके पास क्वेश्चंस है एंड यूट्यूब से जो पढ़ रहे हैं तो देखेंगे ऑलरेडी आपको क्वेश्चंस पहले दिखेगा फिर उसका आंसर दिखेगा।
देखिए अभी हम लोग आपके साथ बार बार डिस्कस किए कि पार्टनरशिप डीड क्या है। पार्टनरशिप डीड क्या है? एक रिटर्न डॉक्यूमेंट्स है जिसके अंदर क्या क्या रहता है, terms and condition of partnership agreed upon by all the partner. कि अभी हम लोग 1 मार्क्स के लिए इसलिए बहुत ज्यादा नहीं लिख रहे हैं, बट एग्रीड अपॉन का मतलब क्या हुआ, in future interest on capital क्या होगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग क्या होगा, किसको सैलरी मिलेगा, किसको कमीशन मिलेगा, प्रॉफिट को कैसे बांटेंगे, पार्टनर का नाम, एड्रेस, फर्म का नाम, एड्रेस, ये सब कुछ रहता है। बट अपने को इतना ही लिखना है 1 मार्क्स में। Partnership deed is a written documents which contains the terms and condition of partnership agreed upon by all the partners. सारे पार्टनर्स जो एग्रीड होते हैं जिस टर्म्स एंड कंडीशन को जिस चीज में लिखे जाते हैं उसी को हम लोग पार्टनरशिप डीड बोलते हैं। What is goodwill? आप देख रहे हैं और करके भी दिया हुआ है, और करके यानी आपको या तो पार्टनरशिप डीड करना है या और करके गुडविल को करना है। गुडविल के बारे में अगर आप बहुत कुछ जानना चाहते हैं तो यूट्यूब में वैल्यूएशन ऑफ गुडविल बोल के एक चैप्टर्स है, आप उसमें जाना, आप देखेंगे उसमें आपको सारे चीज मिल जाएंगे, सारे चीज मिलेंगे उसमें, super profit, excess profit, normal profit, एक एक चीजों को मैंने वहां पर डील किया है, ठीक है। बट चलिए यहां पर हम लोग गुडविल के बारे में सिर्फ लिखेंगे, लिखो जल्दी से।
इससे कम तो लिखकर नहीं चलेगा, लिखना पड़ेगा। आइए देखते हैं कि बोला है गुडविल क्या है। गुडविल देखिए हम लोग बार बार बात किए हैं कि अगर सेम टाइम का बिजनेस, सेम टाइप बिजनेस, ये वर्ड बहुत जरूरी है। अगर सेम टाइप बिजनेस नहीं अगर आप बोलेंगे तो कैसे पता चलेगा कि दो से तीसरा कौन ज्यादा कमा रहा है। तो यहां पर हम लोगों ने मान लिया कि सेम टाइप का बिजनेस तीन लोग कर रहा है, तो गुडविल क्या है? Goodwill is the value of reputation of a firm. Firm का जो रिपुटेशन होता है in respect of the profit expected in future over and above the normal profit earned by the other firms belong to the same industry. अभी तुरंत मैंने बताया था कि मान लीजिए तीनों सेम टाइप के बिजनेस कर रहे हैं और ये 10,000 पर मंथ, ये 10,000 पर मंथ कमा रहा है, बट गुडविल मार्केट में इसका गुडविल है, नेम फेम रिपुटेशन है, तो पहले लोग इसके पास आके चीजों को देखना पसंद करेंगे, लेना पसंद करेंगे। मान लीजिए ये दोनों से अगर ये जो ज्यादा कमाता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? गुडविल। यानी लोग जो नाम से आते हैं, goodwill is the value of, Mathur sir का नाम से आप आए ना, गुडविल है ना, क्योंकि सबको ही जानते हैं कि 28 इयर्स का एक्सपीरियंस, यही ट्रस्ट है, क्योंकि आपके जान पहचान के, आपके घर के कोई ना कोई पढ़ के गया है जो फुली सेटिस्फाइड हुआ है, तो इसी को गुडविल बोलते हैं कि आपके पास मैं नहीं बोलने गया, आप खुद यहाँ पर चल के आए, खोजते हुए आए, या आपको सभी को पता है इस एरिया में कि Mathur sir कहाँ पढ़ाता है। What do you mean by gaining ratio? Questions क्या है? What do you mean by gaining ratio? अब एक एक बातों को समझो। गेनिंग रेशियो, हम लोग गेनिंग रेशियो एक बार नहीं, गेनिंग रेशियो हम लोग बार बार रिटायरमेंट ऑफ ए पार्टनर में देखे हैं। जब कोई पार्टनर शिप में अगर मान लीजिए ABC तीन पार्टनर है, अगर एक पार्टनर का डेथ हो जाता है या रिटायर हो जाता है तो रिमेनिंग पार्टनर को क्या होता है? गेन होता है, होता है कि नहीं? और सेक्रीफाइस कब होगा? जब एक पार्टनर आएगा यानी एडमिशन में, तब जो पुराना पार्टनर है अपने प्रॉफिट को सेक्रीफाइस करता है आने वाले के लिए। तो गेनिंग रेशियो भी आ सकता है, what is gaining ratio जैसे आया है, what is sacrificing ratio ये भी आ सकता है। उसका एक फॉर्मूला भी है ना, सेक्रीफाइस रेशियो को कैसे बोलते हैं हम लोग? ओल्ड माइनस और गेनिंग को, ठीक है। चलिए अभी हम लोग लिखते हैं।